Hello guys, welcome to Avani exam Adda. Avani exam Adda की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, ये जम्मू कश्मीर, लद्दाख और दादर नागर व दमन दीव से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे वो सारे हमने कलेक्ट किए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, केंद्र शासित प्रदेश दादर नागर हवेली तथा दमन दीव का विलय किस तिथि से प्रभावी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 26 जनवरी 2020 से। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, केंद्र शासित प्रदेश के रूप में जम्मू कश्मीर का गठन कब किया गया था? तो 31 अक्टूबर 2019 को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में भारत के कितने केंद्र शासित राज्यों में उच्च न्यायालय हैं? तो correct answer option number B यानी दो, एक तो दिल्ली में है और जम्मू कश्मीर में। लद्दाख और जम्मू कश्मीर का एक ही उच्च न्यायालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल कितना वर्ष है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी, पाँच वर्ष है। पहले कितना था? पहले छः वर्ष हुआ करता था, लेकिन अब पाँच वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जम्मू कश्मीर में लोकसभा की सीट कितनी है? तो ऑप्शन नंबर सी पाँच है। राज्यसभा की सीट की मैं बात करता हूँ तो ऑप्शन नंबर सी यानी चार तो राज्यसभा की हैं और पांच लोकसभा की हैं। Question number next, Jammu Kashmir के प्रथम उपराज्यपाल कौन थे? तो करेक्ट आंसर है गिरीश चंद्र मुर्मू। वर्तमान में कौन है? मनोज सिन्हा। लद्दाख की बात करते हैं तो आर के वो आर के माथुर यानी राधाकृष्ण माथुर वर्तमान में लद्दाख के उपराज्यपाल हैं। Question number next, Jammu Kashmir की स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन नंबर सी 26 अक्टूबर 1947 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर का क्षेत्रफल कितना है? तो जम्मू कश्मीर का क्षेत्रफल है बयालीस हजार दो सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, यानी option number A. Question number next, अनुच्छेद 370 का संबंध संविधान के किस भाग से है? मतलब इसका जो दिया हुआ है अनुच्छेद 370 संविधान के किस भाग के अंतर्गत आता है? तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भाग 21 में। वर्तमान में भारत में विशेष दर्जा प्राप्त राज्यों की संख्या कितनी है? Correct answer option number C 10। पहले थी 11, अभी 10 कौन कौन से हैं? असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, हरियाणा, हरियाणा नहीं sorry, Himachal Pradesh and Uttarakhand. Question number next, जम्मू कश्मीर की विशेष राज्य का दर्जा को कब समाप्त किया गया था? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 5 अगस्त 2019 को विशेष राज्य का दर्जे को इसको समाप्त कर दिया गया था। जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 के किस खंड को अभी तक नहीं हटाया गया है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, खंड ए को अभी तक नहीं हटाया गया है। नेक्स्ट, जम्मू कश्मीर में धारा 35 ए को कब लागू किया गया था? तो करेक्ट आंसर है इसका हमारा ऑप्शन नंबर सी, 14 मई उन्नीस सौ चौवन को। जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को। अब बात करते हैं कि जम्मू कश्मीर में कुल कितने जिले हैं। Correct answer option number C, 22। और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की सीमा कितने राज कितने राज्यों से मिलती है? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी, दो राज्यों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की सीमा कितने राज्यों से मिलती है? Option number A, Jammu Kashmir से ही मिलती है। ऐसे केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की राजधानी क्या है? Correct answer option number D, Leh. केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की कुल विधानसभा सीटें कितनी है? क्योंकि वहां पर भी मुख्यमंत्री होगा तो तो मुख्यमंत्री के लिए तो विधानसभा सीटों का होना जरूरी है, तभी तो इलेक्शन होंगे उधर। तो ऑप्शन नंबर बी, 114 वहां पर सीटें हैं। वर्तमान में कुल कितने केंद्र शासित राज्य हैं या प्रदेश हैं? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 8। गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था? करेक्ट आंसर है ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ सत्तासी में। और जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी क्या है? श्रीनगर। ये ग्रीष्मकालीन है और सर्दियों में इसकी राजधानी जम्मू हो जाती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के लिए लोकसभा के कितने सीट निर्धारित हैं? Correct answer option number D, यानी एक। लद्दाख में कुल कितने जिले हैं? दो। Okay, question number next, Bharat सरकार ने नया मानचित्र कब जारी किया था? तो इसका करेक्ट आंसर 26 का करेक्ट आंसर, एक मिनट, हाँ, तो भारत सरकार ने नया मानचित्र कब जारी किया गया था? तो 2 अक्टूबर 2019 को किया था। पाक अधिकृत कश्मीर के कितने जिलों को जम्मू कश्मीर में शामिल किया गया है? Correct answer option number B, दो को।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की सीमा कितने देशों से लगती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन देश। कौन कौन से? इधर चीन हो गया, इधर अफगानिस्तान हो गया, इधर पाकिस्तान हो गया, ऐसे ऐसे लगती है ना, ऐसे। तो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख किस देश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नेपाल के साथ। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित राज्य कौन सा है? Option number B, Ladakh. केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में कितने भाषाओं को राज्य राजकीय भाषा घोषित किया गया है? ऑप्शन नंबर बी, कौन कौन सी है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर की कौन सी एक राजकीय भाषा नहीं है? ऑप्शन नंबर डी, फारसी। कश्मीरी, हिंदी, उर्दू, डोगरी और अंग्रेजी ये यहाँ की राजकीय भाषा है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, केंद्र शासित प्रदेश दादर नागर हवेली एवं दमन दीव की राजधानी कहाँ है? तो option number A is the correct answer, Daman. Question number next, Dadra Nagar Haveli एवं दमन दीव में कुल कितने जिले हैं? ऑप्शन नंबर बी, तीन। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, केंद्र शासित प्रदेश दादर नागर हवेली एवं दमन दीव के प्रथम प्रशासक कौन थे? आंसर है option number A, Praful Patel. Question number next, Dadra Nagar Haveli एवं दमन दीव के लिए लोकसभा की कुल कितने सीटें निर्धारित की गई हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो सीटें। जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 कब लागू हुआ था? तो इसका correct answer option number A, 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में। गोवा पहले किसके अधीन था? ऑप्शन नंबर डी, पुर्तगालियों के। और गोवा को आज़ादी कब मिली? ऑप्शन नंबर बी, 1961 में। आज ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ये टॉप 40 क्वेश्चन थे, इतने क्वेश्चन बनेंगे इससे और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर ये आपको सेक्शन अच्छा लगा है ना तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप यूट्यूब चैनल पर इस पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलो लास्ट क्वेश्चन को भी हम देख लेते हैं। दादर नागर हवेली एवं दमन दीव का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो करेक्ट आंसर है हमारा 603 वर्ग किलोमीटर। चलो दोस्तों धन्यवाद, एंड दीपावली की आप और आपके परिवार को हार्दिक शुभकामनाएं। ओके दोस्तों धन्यवाद।